थर्ड क्वेश्चन देखिए, AD and BC are equal perpendiculars to a line segment AB. AB line के ऊपर, इस लाइन के ऊपर आप देखोगे कि AD और BC दो परपेंडिकुलर हैं। ये देखो AB लाइन के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं दोनों ही, ठीक है। और साथ में ये भी बोला है कि ये इक्वल परपेंडिकुलर है, it means AD equal है BC के। ओके, आप क्वेश्चन में ऑब्जर्व करोगे ना तो आपको साइन भी नजर आ रहा है, ये 90 डिग्री दोनों दिखा रखे है, साथ में ये वाला साइन बता रहा है कि AD लाइन इक्वल है BC लाइन के, ये हमें गिवन है। प्रूफ क्या करना है, so that CD bisect AB. Let's start to solving this question. सबसे पहले हम लिखेंगे गिवन। गिवन में हमारे पास क्या क्या है, एक तो ये है AD इक्वल है BC के। अगर क्वेश्चन में भी आपको समझ में ना आए तो ये साइन देखो बता रहा है कि ये दोनों लाइनें आपस में इक्वल है। ओके, देन हमें दे रखा है एंगल ए इक्वल है एंगल बी के 90 डिग्री। क्यों एंगल ए और बी इक्वल है, रीज़न इसके पीछे हम देंगे। देखो क्वेश्चन की पहली लाइन में दे रखा है, क्या दे रखा है, AD and BC, ये क्या है, परपेंडिकुलर है किस पे, AB पे, ठीक है। ये हमने रीज़न दे दिया। टू सो क्या सो करना है इस क्वेश्चन में हमें कि CD लाइन बाइसेक्ट करती है AB लाइन को। AB लाइन ये रही, इसको CD कहाँ इंटरसेक्ट कर रही है, यहाँ पे। इट मीन्स हमें प्रूफ करना है कि ये ओ ए लाइन इक्वल है ओ बी लाइन के। क्वेश्चन में हमें प्रूफ करना है O A equals to O B. चलो अभी सॉल्यूशन करते हैं। दो अलग-अलग triangle नज़र आ रहे होंगे ना, हम दो triangles में काम करेंगे। इन triangle, एक का नाम देखो यहाँ से ले रहे हैं हम ए ओ डी, ए ओ डी, और तो दूसरे का नाम हम क्या लेंगे, बी ओ सी, ठीक है। इस तरह से हमने नाम लिया in triangle A O D and triangle B O C. इनमें सबसे पहले जो गिवन है वो लिखते हैं हम, ए डी लाइन इक्वल है BC के, ये हमें गिवन है। देन एंगल ए इक्वल है एंगल बी के, ये हमने ऊपर लिखा था ना अभी, दोनों 90 डिग्री के हैं गिवन।
ठीक है, अभी एक चीज हमें फाइंड आउट करनी है। देखो आप लोगों को पता है जब दो लाइनें इंटरसेक्ट करती है तो हमारे पास कौन से एंगल बनते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल बनते हैं। ये वाला एंगल इक्वल होता है इस वाले एंगल के। नेमिंग अच्छे से लिखेंगे, हम लाइन लेके आ रहे हैं एंगल की। देखो B O C, angle B O C, तो इधर से क्या बन रहा है, angle A O D. Angle B O C equal है एंगल ए ओ डी के, ब्रैकेट में रीजन देंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल। देखो दो triangle की हमने तीन चीजें इक्वल बताई है, यहाँ पे साइड इक्वल है, यहाँ पे एंगल इक्वल है और एक और एंगल हम लोगों ने इक्वल दिखा दिया। तो यहाँ से हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि ये दोनों triangle एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं। यहाँ लगाएँगे देयरफॉर का साइन और हम लिखेंगे triangle A O D congruent है triangle बी ओ सी के बाय कौन से कॉन्ग्रुएंस का यूज किया है हमने, एंगल साइड एंगल का। दो एंगल है एक साइड है, इसलिए साइड बीच में, angle side angle congruence rule. जैसे ही हमने triangles को कॉन्ग्रुएंट बता दिया तो हम लोग ये कह सकते हैं कि ओ ए लाइन इक्वल है ओ बी लाइन के। यहाँ पे रीजन देंगे by C P C T, corresponding part of congruent triangle. जब हम triangle को कॉन्ग्रुएंट दिखा देते हैं तो उनके जो भी पार्ट है ना वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं। लाइक इस वाले triangles, इन दोनों triangles में देखो ये वाली साइड इक्वल है इस वाली साइड के, और देखो ये 90 डिग्री है, यहाँ भी 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री के सामने वाली साइड कौन सी होती है, हाइपोटेन्यूज। तो इसकी हाइपोटेन्यूज इक्वल होगी इस वाले की हाइपोटेन्यूज के, ठीक है। देन ये वाली साइड किसके इक्वल होगी, इस वाली साइड के। यहाँ से हमने कंक्लूड किया कि ओ बी इक्वल है ओ ए के, और यही हमें प्रूफ करना था कि CD लाइन बाइसेक्ट करती है ए बी लाइन को, ए बी लाइन को बाइसेक्ट करती है तभी तो हमारे पास ए ओ इक्वल, अ, ओ बी आया है ना। Okay, now move to the next question.